Hello friends and welcome to our most exciting video of Dholera S I R. This video is about latest ground report of Dholera S I R and surroundings. तो आइए देखते हैं आज की डेट में धोलेरा में क्या-क्या काम चल रहा है और कहां-कहां पर काम कंप्लीट हो चुका है या फिर होने वाला है। इस वीडियो की शुरुआत हमने अहमदाबाद से की है, सो that आपको एक आइडिया लग जाए कि हम अहमदाबाद से धोलेरा कैसे जाएंगे। So we have tried to cover the entire route and वापसी में हम आपको लोथल की भी सैर कराएंगे। So stay tuned till the end of this video. यह वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरीज हो या फिर अपना फीडबैक देना हो तो कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली लिखिएगा। So let's get started. हम लोग अभी एस जी हाईवे पर हैं, that's Sarkhej Gandhinagar highway. यहाँ से हमने अपनी जर्नी स्टार्ट की and after almost thirty minutes we will be reaching towards Sarkhej. ये जो आप एरिया अब देख रहे हैं यह है सरखेज का एरिया। अब हम आगे बढ़ते हुए पहुंचेंगे सनाथल और सनाथल सर्कल से हम टुवर्ड्स बगोदरा राजकोट हाईवे की तरफ जाएंगे। यहाँ पर आपको बता दें, while coming from Ahmedabad if we take right towards Sanand, यह वही वाला एरिया आ जाता है जहाँ पर टाटा ने अपने नैनो प्लांट की स्थापना की थी। एंड आप सब यह अनुमान लगा सकते हैं कि इस एक इंडस्ट्री के आने से स्टेट में कितनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुई और कितनी एंसिलरी इंडस्ट्रीज आई होंगी। So in all it was quite a good deal for Gujarat state. Now आगे बढ़ते हुए हम सनाथल सर्कल क्रॉस कर रहे हैं and we will be moving towards Bavla. Bavla में काफ़ी बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया है और three hundred to three fifty से ज़्यादा छोटी बड़ी इंडस्ट्रीज ऑलरेडी ऑपरेशनल है इस एरिया में। मूविंग फॉरवर्ड अब हम बगोदरा सर्कल पहुंच गए हैं। बगोदरा सर्कल से we are taking left towards Fedra. Fedra approximately बीस बाईस किलोमीटर होगा बगोदरा से। And once we are reaching Fedra, यहाँ पर आपको ऑन हाईवे इटसेल्फ कुछ कॉम्प्लेक्सेस दिखेंगे, खाने पीने के लिए रेस्टोरेंट्स मिलेंगे, some shops etcetera you will see here. और यहाँ पर ऑन राइट हैंड साइड आपको Gallops hotel and on left hand side आपको तोरन होटल मिलेगी, which has a chain of restaurants in Gujarat. और जो भी विजिटर्स टुवर्ड्स भावनगर जाते हैं या फिर अमरेली की तरफ जाते हैं, या फिर धोलेरा देखने आते हैं, डेफिनेटली एक बारी गैलप्स पे या फिर तोरण पे रुक कर चाय नाश्ता करते हैं या फिर लंच एक्सेट्रा करते हैं। यह जो फेदरा पीपली रोड आप देख रहे हैं, कुछ साल पहले तक this was a single lane and आज आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार सा चार लेन का हाईवे बन गया है। एंड यह डेवलपमेंट हमने अपनी आंखों के सामने देखी है। पिछले डेढ़ दो साल का काम रहा होगा ये। इस रोड पर आगे चलते हुए हम एक बोर्ड देखेंगे जिस पे लिखा है way to Dholera international airport. जैसा कि आप सब जानते होंगे या नहीं जानते तो जान लीजिए, धोलेरा में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी प्लान किया गया है जिसके लिए ऑलरेडी चौदह सौ छब्बीस हेक्टेयर्स ऑफ लैंड एक्वायर की गई है नवागाम विलेज ऑफ धोलेरा तालुका में। एंड इस एयरपोर्ट को जितने भी रिक्वायर्ड क्लियरेंसेस हैं वो सब मिल चुके हैं। थोड़ा सा आपको यह एरिया दिखा देते हैं जहां पर एयरपोर्ट के लिए लैंड एक्वायर की गई है। वैसे यहाँ पर ग्राउंड पर अभी कुछ काम नहीं हुआ है, but maximum clearances, feasibility studies and paper work का काम कंप्लीट हो चुका है। जिस तरह से धोलेरा में गवर्नमेंट ने एस I R act बनाने से लेकर एक डेजिग्नेटेड अथॉरिटी, एक कंपनी का फॉर्मेशन किया, उसी तरह से एक स्पेशल पर्पस व्हीकल कंपनी बनाई गई जिसका नाम है Dholera international airport company limited यानी D I A C L. और D I A C L का ऑफिस है गांधीनगर में उद्योग भवन में। D I A C L he responsible है धोलेरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सारे काम कराने के लिए। इस कंपनी में airport authority of India, Gujarat government and central government का भी स्टेक है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आपकी नज़र पड़ेगी इस ब्लू बोर्ड पर which says welcome to Dholera S I R. Actually यहाँ से स्पेशल इन्वेस्टमेंट रीजन एक्ट में नोटिफाइड बाईस विलेजेस में से फर्स्ट विलेज की शुरुआत होती है, that is Ambli village. Ambli village town planning one का विलेज है और रोड के दोनों तरफ आता है। फॉलोड बाय आमली आएगा गोगला विलेज, यह भी टाउन प्लानिंग वन में ही आता है। आगे बढ़ते हुए हम पहुंचेंगे कादीपुर विलेज। आपको बता दें, आमली और गोगला के बीच में एक विलेज आता है Kamatalao village of Dholera taluka. Kamatalao village खत्म होते ही आता है नवागाम, which means आप एयरपोर्ट यहाँ से भी जा सकते हैं। एक्चुअली एयरपोर्ट की तरफ तीन चार डेजिग्नेटेड रोड्स जाएंगे।
ऑब्वियसली इतना बड़ा एयरपोर्ट बन रहा है इंटरनेशनल लेवल का, सो कनेक्टिविटी भी वैसी ही रहेगी। अब हम आगे बढ़ते हैं और हम पहुंचेंगे कादीपुर विलेज। कादीपुर विलेज भी रोड के दोनों तरफ आएगा, but primarily major residential zone right की तरफ ही आएगा। यहाँ पर हम राइट टर्न लेते हैं towards W T P means water treatment plant. आप यहाँ पर एक बोर्ड भी देख सकते हैं जिसमें डब्ल्यू टी पी की टेक्निकल डिटेल्स भी दी हैं। डब्ल्यू टी पी एक बेसिक रिक्वायरमेंट फुलफिल करेगा जो कि है पीने के लिए पानी। यह पीने के लिए पानी पहुंचाया जाएगा इंडस्ट्रीज़ को, रेजिडेंशियल एंड कमर्शियल एरियाज़ को जो कि Activation Area में हैं, और फिर धीरे धीरे town planning one and town planning two में, और फिर जैसे जैसे एरियाज़ डेवलप होते जाएंगे पीने के लिए पानी डब्ल्यू टी पी के मल्टीपल प्लांट्स द्वारा ट्रीट करके पहुंचाया जाएगा। Now we are on Dholera circle. यहाँ से हम पहले जाएंगे A B C D building. So we will just take a look at much talked building and the first such building of Dholera S I R. A B C D building का काम ऑलमोस्ट फिनिश हो गया है, आप देख सकते हैं इस वीडियो में। Very minute work here and there is going on. Actually काफ़ी sections A B C D building के ऑलरेडी ऑपरेशनल हैं। A B C D building की डिज़ाइनिंग एंड कंस्ट्रक्शन का काम दिया गया था क्यूब कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग लिमिटेड को, जो कि Vadodara based infrastructure development and construction company है। कॉन्ट्रैक्ट वर्थ बहत्तर पॉइंट तीन एक करोड़ का अवार्ड किया गया था क्यूब कंस्ट्रक्शन को। A B C D building Dholera S I R के टाउन प्लानिंग टू एरिया में आती है and towards west of town planning two in knowledge and I T zone में सिचुएटेड है। टाउन प्लानिंग टू की तरफ प्राइमरीली अभी यही मेजर वर्क आप देखेंगे अगर आज की डेट में आप धोलेरा विजिट के लिए आते हैं। कुछ विलेजेस जैसे कि Kadipur, Bhadiyad, Gorasu and Otariya A B C D building के साथ लगते हैं टाउन प्लानिंग टू वेस्ट की तरफ। और जो धोलेरा विलेज है, आपको बता दें, वह टाउन प्लानिंग टू वेस्ट और टाउन प्लानिंग टू ईस्ट दोनों तरफ आता है। आपको यह भी बता दें कि धोलेरा पहले सिर्फ एक विलेज का नाम था, जो कि अब तालुका या तहसील बन गया है। Now we are moving to Dholera circle again and यहाँ से हम जाएंगे Activation Area की तरफ।
Activation area to be precise town planning two A और टाउन प्लानिंग फोर ए में फॉल करता है एंड यह towards east of town planning two में आएगा। एंड मेजर वर्क जो आप अभी धोलेरा में देख सकते हैं एज पर गवर्नमेंट प्लान्स, वह इसी Activation Area में ही हो रहा है। आगे देखते हैं कि Activation Area में क्या-क्या काम हो रहा है और कौन-कौन सी कंपनीज एंगेज्ड है इन सभी कामों को करने के लिए। Activation Area का क्षेत्रफल है बाईस पॉइंट पाँच स्क्वायर किलोमीटर्स का और करीब सतहत्तर किलोमीटर्स की रोड्स का डेवलपमेंट ऑलरेडी कर दिया गया है। Activation area completely trunk infrastructure पर बेस्ड है। जितनी भी सर्विसेज हैं एवरीथिंग is underground. हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन किया था ट्रंक इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। अगर आपने वह वीडियो देखी है तो आप इजीली कोरिलेट कर सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक भी है, so you can check from there too. Activation area में काम करने के लिए ई पी सी कॉन्ट्रैक्ट यानी इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट वर्थ सेवनटीन थर्टी फोर करोड़ रुपीस का एल एंड टी कंपनी को असाइन किया गया फॉर रोड्स एंड कंस्ट्रक्शन। अब आप खुद यह अनुमान लगा सकते हैं कि बाईस पॉइंट पाँच स्क्वायर किलोमीटर्स के क्षेत्रफल को डेवलप करने के लिए कितने लोग, कितने छोटे बड़े सब कॉन्ट्रैक्टर्स, कितनी लेबर, कितना रॉ मटेरियल लाइक सीमेंट, लोहा, रेती, खपची एंड एवरीथिंग, कितनी मात्रा में यह सब लगा होगा। सो ऑटोमेटिकली कितना रोजगार जनरेट किया होगा सिर्फ इस एरिया ने। अभी तो नौ सौ स्क्वायर किलोमीटर्स बाकी है। सोचिए डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट कितनी जॉब्स, कितना रोजगार जनरेट होगा डी एम आई सी कॉरिडोर के सबसे बड़े शहर Dholera S I R में। Activation Area में टॉरेंट पावर की चार सौ के we and दो सौ के we ji I S building पर भी काम किया जा रहा है और इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है hitech projects private limited company, जो कि अहमदाबाद बेस्ड डेवलपमेंट कंपनी है और काफ़ी अच्छे अच्छे और बड़े प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी डेवलप कर चुकी है यह कंपनी अहमदाबाद में। Now moving further, यह पार्ट है Activation Area का जो टी पी टू ए का कुछ पार्ट कवर करता है, जो कि नियर बाय लीनियर डेवलपमेंट भी रहेगा। लीनियर डेवलपमेंट में वह सारे सब टाउन प्लानिंग स्कीम्स आते हैं जो कि अहमदाबाद धोलेरा एक्सप्रेसवे के साथ साथ डेवलप किए जाएंगे।
हमने बहुत ही डिटेल में अहमदाबाद धौलेरा एक्सप्रेसवे वीडियो में यह सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है, सो that आप इजीली कोरिलेट कर पाएँ। जस्ट इन केस आपने वह वीडियो नहीं देखी है, you can always refer to the link given below in description box. Activation area, यह नाम इसलिए रखा गया है, जैसे हम बोलते हैं एक्टिवेटर, यानी किसी चीज़ की स्टार्टिंग करते हुए या फिर किसी काम की शुरुआत करते हैं, सो हम सिंपली बोलते हैं यह एक्टिवेट हो रहा है, मीन स्टार्ट हो रहा है। अब धौलेरा तो नौ सौ बाईस स्क्वायर किलोमीटर्स पर बन रहा है और एक साथ इतने बड़े एरिया की डेवलपमेंट भी नहीं हो सकती, तो यह एक्टिवेशन एरिया एक तरह से एक प्रोटोटाइप है, एक एग्जाम्पल है कि जिस तरह से इस एरिया में डेवलपमेंट का काम हुआ, सारे धौलेरा में इसी प्रकार से काम किया जाएगा। एक्टिवेशन एरिया के इन एंड अराउंड खुण, भीम तालाब और धौलेरा विलेजेस फॉल करते हैं और towards T P four A राह तालाब और मुंडी भी देखने को मिलेंगे। सो एक्टिवेशन एरिया से बाहर निकलते हुए हम जा रहे हैं टुवर्ड्स सेवा सदन धौलेरा। इसी बिल्डिंग में धौलेरा तालुका के प्लॉट्स या फिर लैंड की रजिस्ट्री होती है, म्यूटेशन का काम होता है, सात बारह में बायर्स के नेम अपडेट करने हैं एक्सेट्रा। यह सारा पेपर वर्क सेवा सदन में ही होता है। अब हम वापस अहमदाबाद जा रहे हैं। I hope Dholera का यह Virtual Tour आपको अच्छा लगा हो। सबसे बेस्ट तो यह है कि धौलेरा में इतना काम देखकर मन डेफिनेटली खुश हो जाता है, क्योंकि हम ऑलमोस्ट पिछले पाँच साल से डे एंड नाइट धौलेरा को देखते हुए आ रहे हैं। कैसे सरकारी महकमों में काम हो रहा है, कैसे ग्राउंड पर काम चल रहा है। धौलेरा की इस प्रगति को देखकर डेफिनेटली मन बहुत खुश हो जाता है। अब तो इनफैक्ट पूरे भारत में चारों तरफ से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम तेज़ी से चल रहा है and definitely special thanks to N H A I for that. चलिए अब अहमदाबाद वापस चलते हैं और जैसा कि हमने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था कि हम आपको लोथल की भी सैर कराएंगे, तो अब हम जा रहे हैं वापसी में पीपली वट्टामान वाले हाईवे से टुवर्ड्स लोथल, जहां से अहमदाबाद धौलेरा एक्सप्रेसवे भी निकलेगा। लोथल एक शहर था एंशिएंट इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय का, और आज की डेट में भी वहाँ पर उस समय के रिमेन्स हैं, जैसे कि दीवारें, टूटे हुए मकान, आग में पकी हुई ब्रिक्स। जी हाँ, चार हज़ार साल के बाद भी वह ईंटें एज it is हैं, क्योंकि वह धूप में नहीं सुखाई गई थी, बल्कि उस समय पर भी आग में पकाई गई थी।
To an extent Dholera को लोथल से काफ़ी इंस्पिरेशन मिली है, because Lothal में चार हज़ार साल पहले जो शहर बसाया गया था वह टाउन प्लानिंग की तरह ही बसाया गया था। अगर आप लोथल विजिट करेंगे आप देखेंगे उस समय के बने हुए मकान जिसमें रसोई घर अलग है, वॉशरूम्स अलग हैं और बाकायदा पाइप्स फिक्स की हुई हैं, नालियाँ बनाई गई हैं, नल लगाए हुए हैं। So in all it was kind of a full fledged city. और उस समय अगर यह काम इतने कम रिसोर्सेज में इतने अच्छे तरीके से हो सकता था तो आज की डेट में तो बहुत रिसोर्सेज हैं, टेक्नोलॉजीज़ हैं। So definitely we can create a smart and sustainable ecosystem. अब हम वापस बगोदरा हाईवे से बावला और बावला से सनाथल की तरफ जा रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस जगह से अहमदाबाद धोलेरा एक्सप्रेसवे निकलेगा। स्क्रीन पर यह रूट देखिएगा, इसमें एकदम क्लैरिटी मिलती है रूट की और फिर आप एक्चुअल फिजिकल लोकेशन से इजीली कोरिलेट कर पाते हैं। And now back to Ahmedabad. Actually यह वीडियो आप ध्यान से देखेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि आपने एक पूरा राउंड ट्रिप कर लिया है from Ahmedabad to Dholera via Bagodara and back to Ahmedabad via Lothal. So friends, we hope आपने आज यह धोलेरा टूर एंजॉय किया होगा एंड आपको एग्जैक्ट आइडिया भी लग गया होगा कि आज की डेट में ऑन ग्राउंड क्या काम चल रहा है धोलेरा में। So thank you so much for watching our video. आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो do like it, अपने कमेंट्स फीडबैक्स हमको दीजिए सो that हम और अच्छे अच्छे सब्जेक्ट्स कवर कर पाएँ अपने नेक्स्ट वीडियोस में। तब तक के लिए take care and God bless you all.